हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में dahi ke sholay कैसे बनाते हैं। बिल्कुल अलग टेस्ट और अलग फ्लेवर में बना के दिखाऊंगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको दही चाहिए होगा, तो आपने कोई भी एक पतला सा कपड़ा लेना है, उसको छन्नी के ऊपर रखना है और उसके अंदर 300 ग्राम आपने दही डालना है। जो दही है ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश दही का आपने यूज़ करना है। इसके बाद आपने दही को कपड़े के अंदर अच्छी तरह से लपेट देना है और ऊपर से अच्छे से बांध देना है। देखिए इस तरह से इसको बांध दीजिए और बांधने के बाद कम से कम आपने इसको 2 से 3 घंटे तक किसी भी चीज़ से लटका के छोड़ देना है, ताकि इसके अंदर जितना भी पानी हो वो पूरी तरह से निकल जाए। तो ये देखिए 3 घंटे तक मैंने दही को नल से लटका के छोड़ रखा था और इसके अंदर जो पानी है वो निकल चुका है। इस पानी का यूज़ आप कढ़ी वगैरह बनाने में कर सकते हैं। इसके बाद आपने एक बड़ा सा बाउल लेना है और ये जो दही है इसको अपने बाउल के अंदर डाल देना है। इसके साथ में आपने थोड़ी सी इसमें बारीक कटी शिमला मिर्च ऐड करनी है, बिल्कुल फाइन चॉप करके डालिएगा शिमला मिर्च को। साथ में अगर आपके पास रेड येलो शिमला मिर्च है आप वो भी डाल सकते हैं, नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। साथ में आपने इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई गाजर ऐड करनी है, आप डालना चाहें इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं बारीक काट के। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। इसके साथ में थोड़े से आपने मसाले ऐड करने हैं। नमक ऐड कीजिए आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच आपने इसमें इलायची पाउडर डालना है। थोड़ा सा तीखा करने के लिए आपने इसमें white pepper powder ऐड करना है, नहीं है तो आप इसकी जगह ब्लैक पेपर पाउडर यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी आपने इसमें शुगर डालनी है, आप शुगर का पाउडर यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। इसके साथ में बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड करेंगे और थोड़े से मैं इसमें ड्राई नट्स ऐड कर रहा हूँ। तो थोड़े से मैंने देखिए काजू चॉप किए हैं और थोड़ी सी किशमिश भी डाल दी है साथ में। और इसके साथ में आपने थोड़ा सा लेमन ग्रास है तो लेमन ग्रास डाल दीजिए, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इससे। नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और मसाले को अच्छा कलरफुल करने के लिए आपने इसमें थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ऐड करनी है, है तो डालिए, नहीं है तो आप इसको स्किप कर दीजिए। और इसके बाद सारे ingredients को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि जितनी भी हमने इसमें सब्जियां ऐड की हैं वो दही के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए यहाँ पे। तो ये देखिए ये हमारी dahi ke sholay की जो स्टफिंग है वो तैयार हो चुकी है। इस तरह से आपने स्टफिंग बना के तैयार करनी है। और यहाँ पे मैंने 2 पीस जंबो ब्रेड लिए हैं। अब मार्केट में ज़्यादातर जंबो ब्रेड से ही dahi ke sholay बना के तैयार किए जाते हैं, बट घर में जंबो ब्रेड नहीं अवेलेबल होते हैं तो मैं आपको छोटे वाले ब्रेड से भी बना के दिखाऊंगा आगे। जो ब्रेड की साइडें होती है ना, इनको आपने अच्छी तरह से काट देना है। देखिए इस तरह से काट लीजिए और इन साइडों को आपने फेंकना नहीं है, इनको आपने सुखा लेना है। सुखाने के बाद आप इनको पीस लीजिए, इनसे ब्रेड क्रम्ब बन जाएगा। और इसके बाद आपको ना एक पॉलीथीन चाहिए होगा। तो यहाँ पे मैंने देखिए फ्रेंच फ्राई की जो पॉलीथीन आते हैं ना वो ली है। अब आपके पास ये तो होगा नहीं, बट ब्रेड का पैकेट रहता है ना बाहर का रैपर, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसको काट के आप इसका रैपर बना सकते हैं। और ये देखिए ब्रेड लेना है आपने, जंबो ब्रेड पॉलीथीन के ऊपर रख देना है। और इसके बाद ना आपने ब्रेड के ऊपर पानी लगाना है, हल्का हल्का सा पानी लगाना है और ब्रेड को अपने जोर से ऊपर से ना प्रेस करना है। देखिए इस तरह से इसको एकदम फ्लैट कर दीजिए। और इसके बाद आपने दही का जो मसाला बना के रखा है वो लेना है और ये देखिए एक कोने में मसाला रख देना है। और इसके बाद आपने देखिए रैपर से इस तरह से एक फोल्ड करना है, फिर इसको ब्रेड को आगे से पकड़िए, दबाइए, फिर आपने पॉलीथीन से दूसरा फोल्ड करना है और इसके बाद आप इस तरह से इसको तीसरा फोल्ड कर दीजिए।
हो गया ना, फोल्डिंग हो गया। इसके बाद आपने रैपर को इकट्ठा करना है। देखिए इस तरह से इकट्ठा कर लीजिए और इकट्ठा करने के बाद देखिए इस तरह से घुमा देना है। और घुमाने के बाद जो साइड है ना, हल्का हल्का सा उनको खींच दीजिए। इससे आपकी जो स्टफिंग है सेंटर में रहेगी और साइड में जो ब्रेड है ना वो अच्छी तरह से फोल्ड भी जाएगा। ये देखिए, तो इस तरह से आप dahi ke sholay बना सकते हैं। अब छोटे ब्रेड से कैसे बनाने हैं, ये देखिए इसी तरह से आपने छोटा ब्रेड लेना है, साइडें काट देनी है, हल्का हल्का सा ऊपर पानी लगाइए। आप पानी की जगह दूध भी लगा सकते हैं, दूध से ना ये जो ब्रेड है फटते नहीं है। और ये देखिए पानी लगाने के बाद ब्रेड को आपने एकदम फ्लैट कर देना है और इसके बाद साइड में आपने थोड़ा सा मसाला रखना है, ज़्यादा मसाला नहीं रखना है, ज़्यादा मसाला रखेंगे ना तो अच्छे से स्टफ नहीं हो पाएगा। और ये देखिए रैपर से आपने ब्रेड को धीरे धीरे आगे वो करते जाना है इस तरह से, और लास्ट में आपने रैपर को ना राउंड कर देना है, इस तरह से राउंड कर लीजिए। और इसके बाद आपने रैपर को इस तरह से पकड़ना है, जो मसाला रहेगा स्टफिंग ना उसको अपने सेंटर में रहने देना है। और ये देखिए इस तरह से दोनों हाथों से ना दोनों साइड को घुमा देना आपने इसको और हल्का हल्का साइडों को खींच लेना है। तो छोटे ब्रेड तो मार्केट में ईजिली मिल जाते हैं, तो इनसे भी आप dahi ke sholay आसानी से बना सकते हैं। ये देखिए कितने ईजिली तरीके से मैंने आपको dahi ke sholay बनाने का तरीका बता दिया। तो इसी तरह से आप सारे के सारे पीस बना के तैयार कर लीजिए। फिर इसके बाद हम इनको फ्राई करेंगे, तो इनको ना डीप फ्राई किया जाता है। यहाँ पे आपने ऑयल को ना थोड़ा सा गर्म कर लेना है, ज़्यादा तेज़ गैस में फ्राई नहीं करना है, नहीं तो एकदम से कलर आ जाएगा, अच्छा क्रंच नहीं आएगा। तो पहले आपने इनको दो से तीन मिनट तक हाफ फ्राई करना है और उसके बाद आपने इनको थोड़ी देर ना निकाल के साइड में रख लेना है। फिर आपने इनको दोबारा से डीप फ्राई करना है, उससे अच्छा ना क्रंच भी आता है और अच्छा टेस्ट भी आता है। तो ये देखिए हाफ फ्राई में इस कलर में आप इनको निकाल लीजिए और दो मिनट का आप इनको रेस्ट दीजिए। दो मिनट के बाद आपने इनको फ्राई कर लेना है। तो देखिए छोटे वाले पीस भी मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिए हैं और इकट्ठे दोनों को हम फ्राई कर लेते हैं यहाँ पे। अब फिर से आपने ऑयल का टेम्परेचर यहाँ पे मीडियम रखना है, ज़्यादा गर्म तेल में आपने इनको फ्राई करने के लिए नहीं डालना है, ताकि हमारा जो मसाला है वो अंदर तक अच्छी तरह से गर्म हो जाए। और तब तक इनको फ्राई कीजिए जब तक बाहर से अच्छा कलर आ जाए। तो जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी करेंगे जो रोल है वो अंदर से गर्म भी नहीं हो पाएंगे और हमारे जो रोल अच्छे क्रिस्पी भी नहीं बन पाएंगे। तो ये देखिए अच्छा कलर आ चुका है। इसके बाद आप इनको निकाल के कटिंग कीजिए और गर्मा गर्म आप इनको मिंट सॉस के साथ सर्व कर दीजिए। देखिए देखने के लिए क्या ज़बरदस्त लग रहे हैं अंदर से। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगेगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends.